हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी फ्रेंड सुधा। Sudha's Home में आपका एक बार फिर से स्वागत है।
फ्रेंड्स, आज हम आपसे बहुत ही आसान तरीके से अलग तरीके के बने papad की रेसिपी शेयर करेंगे। इन पापड़ों को बनाना बहुत आसान है। कम क्वांटिटी में हम ढेर सारे papad बनाकर तैयार कर सकते हैं, वो भी कुछ ही मिनटों में। और फ्रेंड्स, आज हम इन पापड़ों को कुछ टिप्स और ट्रिक के साथ बताएंगे। सो फ्रेंड्स, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा।
फ्रेंड्स, आज तक आपने Suji Or Maida से बने papad तो बहुत बनाए होंगे, लेकिन क्या आपने Suji Or Maida से दोनों मिक्स कर कर papad को बनाया है? नहीं बनाया है तो आप एक बार इस वीडियो को ज़रूर से देखिएगा, क्योंकि आज हम
कुछ खास टिप्स के साथ इन papad को बनाकर तैयार करेंगे। सो फ्रेंड्स, आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। Papad बनाने के लिए हमें चाहिए होगी Suji। हमने एक छोटी बॉल में Suji ली है और एक छोटी बॉल में ही हमने maida ली है। अगर आप कप से मेजरमेंट लें तो आधा आधा कप Suji Or Maida है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम इन दोनों ही चीज़ों से papad बनाकर तैयार करेंगे। Suji Or Maida से बने papad खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें चाहिए होगा मिक्सी जार। इस मिक्सी जार में हम ये maida को ऐड कर देंगे। Maida के साथ ही हम Suji ऐड कर देते हैं। और अब हम मिक्सी जार को बंद कर देंगे और इसे महीन पीस लेंगे, ताकि हमारी Suji मोटी भी होगी ना, वो अच्छे से पिस जाएगी और papad हमारे बहुत ही अच्छे बनकर आएंगे। तो इसमें हमने कुछ भी नहीं डाला है, दोनों ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर कर पीस लिया है। और ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से ये हमारी दोनों ही चीज़ें पिस गई हैं। इस तरह से पीसने से Suji अच्छे से पिस जाती है। तो अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो पानी का मेजरमेंट हम उसी बॉल से लेंगे जिस बॉल से हमने Suji Or Maida का मेजरमेंट लिया था। तो अब इसमें हम दो बॉल के करीब पानी डाल देंगे और मिक्सी जार को बंद कर कर हम एक बार फिर से चला लेते हैं। तो ये बैटर को हमने अच्छे से पीस लिया है। इस तरह से पीसने से गुठलियाँ नहीं पड़ती हैं और ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाती हैं। और ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा घोल बनकर आया है। अब Suji हमारी एकदम बारीक हो गई है, बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बनकर आया है। अब इसे हम एक सेपरेट बाउल में निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, papad बनाना बहुत आसान है, लेकिन इस तरीके से बने papad खाने में बहुत ही क्रिस्पी लगते हैं। सो फ्रेंड्स, आप वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। अब हम उसी बॉल से पानी का मेजरमेंट लेंगे। तो अब इसमें हम करीब तीन बॉल पानी ऐड कर देते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, इन पापड़ों को बनाने के लिए हमें पानी का खास ध्यान रखना होगा। हमें पानी की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा रखनी होती है, इससे ही हमारे अच्छा ये घोल पककर आएगा और बहुत ही अच्छे papad बनकर आएंगे। तो ये आप बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, बहुत ही पतला घोल बनाकर हमने तैयार किया है। अब हम इस घोल को पकाएंगे। तो कढ़ाई में हम इस घोल को ऐड कर देते हैं। गैस का फ्लेम लो रखेंगे। अब ये जो बैटर बचा है उसमें हम एक बॉल पानी और ऐड कर कर इसमें ऐड कर देते हैं। घोल हमारा अच्छे से पक जाए इसलिए हमने इसमें अभी चार बॉल पानी ऐड किया है। तो अब इसमें हम आधा चम्मच से भी कम नमक ऐड करेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, नमक का आप खास ध्यान रखें। और आधा चम्मच से भी कम बेकिंग सोडा ऐड कर देते हैं। अब इसे हम पकाएंगे।
गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे। हम मीडियम फ्लेम पर इसे पकाएंगे। जैसे ही इसमें बबल्स आने शुरू हो जाएंगे उसके बाद हम गैस का फ्लेम लो कर देते हैं। तो ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसमें हल्की हल्की गुठलियाँ सी पड़ने लगी हैं। फ्रेंड्स, इस बैटर को हमें लगातार चलाते हुए पकाना है, इसे हमें छोड़कर बिल्कुल भी नहीं जाना है। तो हम कचड़ी को लगातार चलाते हुए लम्स को ख़त्म कर देंगे। और फ्रेंड्स, जब आपको लगने लगे कि आपका घोल गाढ़ा हो गया है, वह अच्छे से पक भी नहीं पाया है, तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और डाल लें। हमें सिर्फ इस घोल को अच्छे से पकाना है। तो ये घोल हमारा थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, तो अभी इसमें हम एक बॉल के करीब पानी और ऐड कर देते हैं और इसे अच्छे से पकाते हैं। अब आप सोच रहे होंगे फ्रेंड्स कि इसे हमें कब तक पकाना होता है। फ्रेंड्स, इसमें हमने सूजी ऐड की है तो इसलिए हमें सूजी अच्छे से फूल नहीं जाती, तब तक हम इस घोल को पकाएंगे। और अगर आपको ऐसा लगे कि एक बॉल पानी डालने के बाद भी आपका घोल गाढ़ा हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और डाल लें। तो इस टाइम अब हम इसमें डालेंगे जीरा। जी हाँ फ्रेंड्स, जीरा हमने पहले नहीं डाला था, जीरा आप बाद में ही डालें। तो इसमें हमने आधा चम्मच के करीब जीरा ऐड कर दिया है। फ्रेंड्स, हम इस बैटर को इंडक्शन पर पका रहे हैं, इसलिए इसमें बबल्स नहीं आएंगे। आप गैस पर पकाएं तो इसमें हल्के हल्के बबल्स आना शुरू हो जाएंगे। तो लो फ्लेम पर ही आप इस टाइम पर इस घोल को पकाएं। तो ये आप देख सकते हैं करचली से लगातार चलाते हुए इसमें एक भी लम्स नहीं है। इसको अच्छे से पका लेना है जब तक कि यह सूजी अच्छे से फूल नहीं जाती। फ्रेंड्स, जितने अच्छे से आपका ये बैटर तैयार होगा उतने ही अच्छे आपके papad बनकर आएंगे। यानी कि ये suji Or Maida अच्छे से पक जानी चाहिए। इसके बाद आपके papad एक भी फटेंगे नहीं और बहुत ही अच्छे खिले खिले बनकर आएंगे। तो ये आप देख सकते हैं बैटर हमारा लगभग पक्का तैयार हो चुका है। सूजी हमारी अच्छे से फूल गई है। बस यही कंसिस्टेंसी रखनी है हमें इस बैटर की। और फ्रेंड्स, इस घोल में हमने कितना पानी यूज किया है उसके बारे में हम आपको बाद में बताएंगे। और फ्रेंड्स, क्योंकि इस बैटर से हमें तुरंत ही papad बनाने होते हैं, तो papad बनाने के लिए हमें चाहिए होगी प्लास्टिक की पॉलीथीन। तो ये हमने प्लेन प्लास्टिक की पॉलीथीन ले ली है। अब हम आपको इस पर दो papad बनाकर दिखाएंगे, बाकी के papad हम धूप में बनाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं थोड़ा सा बैटर डालकर और आपको इस तरीके से गोल गोल घुमा देना है। ध्यान रहे कि इस papad को हमें ज़्यादा पतला नहीं करना है, हल्का इसे मोटा रखेंगे क्योंकि ये सूखने के बाद बहुत ही पतले papad हो जाते हैं। तो आप एक चम्मच बैटर को डालकर और इस तरीके से गोल गोल घुमा दीजिए। और papad को आप अपनी मनपसंद थोड़ा सा छोटा या बड़ा बना सकते हैं। तो दो पापड़ों को हमने बनाकर दिखा दिया है। बिल्कुल इसी तरह से हम अपनी ये सारे पापड़ों को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये हमने धूप में सारे पापड़ों को सुखाने के लिए छोड़ दिया है। दो दिन की धूप में ये papad बहुत ही अच्छे से सूख जाएंगे।
और फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको खास ध्यान रखना है कि ये पापड़ ऊपर की सतह से हल्के से सूख जाएं, उसके बाद ही इन पापड़ों को पलट देंगे। अगर ये आपके पापड़ पूरी तरह से ऊपर की सतह से सूख जाएंगे उसके बाद इन पापड़ों को पलटोगे तो ये पापड़ टूटने लगेंगे, तो इसलिए हमें इन पापड़ों को हल्का सूखने के बाद ही पलट देना है। तो ये हमने दो दिन की धूप में पापड़ों को अच्छे से सुखा लिया है, ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे पापड़ हमारे बनकर आए हैं। Suji Or Maida से बने papad खाने में बहुत ही क्रिस्पी लगते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी रेसिपी जरा सी भी पसंद आए तो प्लीज़ नीचे दिए हुए रेड बटन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। अब इन पापड़ों को हम तलेंगे। तो papad तलने के लिए ऑयल आपका अच्छा गर्म होना चाहिए। तो ये हमने ऑयल को अच्छा गर्म कर लिया है, गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है। और ये आप देख सकते हैं एक छोटा सा papad कितना बड़ा papad बनकर आया है। बहुत ही अच्छे papad हमारे बनकर आए हैं। चलिए हम दूसरा papad भी देख लेते हैं। ये आप देख सकते हैं दूसरा papad भी हमारा बहुत ही अच्छा फूल कर आया है। सो फ्रेंड्स, देखा आपने इन पापड़ों को बनाना कितना आसान है। ये टेस्टी क्रिस्पी papad खाने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगते हैं। आप भी फ्रेंड्स एक बार इस तरीके से इस होली पर इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि आपके भी papad इस तरीके से बने थे क्या। और ये आप देख सकते हैं कुछ पापड़ों को हमने सेक कर तैयार कर लिया है। बहुत ही अच्छे papad हमारे बनकर आए हैं। Suji Or Maida के पापड़ों को बनाना बहुत आसान है, बस आपका बैटर जो है वो अच्छे से पकना चाहिए। और फ्रेंड्स, हमने एक छोटी बॉल Suji और एक छोटी बॉल Maida ली थी। और फ्रेंड्स, इसी बॉल से हमने 10 बॉल पानी ऐड किया है बैटर में। जब फ्रेंड्स आप इस तरीके से इस पापड़ों को बनाएंगे तो आपके भी papad बहुत ही अच्छे बनकर आएंगे।
सो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये मेरी वीडियो? आई होप कि जरूर से पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ आप भी इस तरीके से एक बार इस रेसिपी को जरूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके जरूर से बताइएगा
कि जब आपने इन पापड़ों को ट्राई किया तो आपके papad इस तरीके से बने या नहीं। और अगर आपको ये मेरी वीडियो जरा सी भी पसंद आए तो प्लीज़ नीचे दिए हुए रेड बटन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा, साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले देखने को। अभी के लिए फ्रेंड्स इतना ही, मिलते हैं हम एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye. Thanks for watching my video all friends, bye bye.